नमस्कार, मेरा दीर श्रीय अर्विनो ससाइटी क्योर से आप सभी का बोड़ बोड़ स्वागत वाधिनन्दन करता हूँ हम आज सिच्छा में सुनी दिवे इस नमस्कार का एक्रम ZII या इवरसंकित इग्रोचक अभिनो नमस्कार के बारे में आपको रताएंगे हम इनुरेटिव पार्ट सलागे इंत्रगत NCRT प्रैमिली पोड के कच्छाती के हिंदी विशे की पुस्तर रिंजिंग के पार्ट 14 और या ऺटत्म अच्छा कहानी में एक नमस्कार अभिनों शिच्छन तखनीक की विध्य requiringने करें हम आसकर करते हैं कि आपड़ी इस नमस्कार का विजियों देखने के बाद इस नमस्कार पार्ट को अपने कच्छाव हो अधियाले में और श्रागक करेंगे इस पार्थ को करें घंसे आज़े चाहिए कि कई राया सकता है पर्दु आज हम इसे 兩 प्लाध्शंस प्रंचेह सब्सक्राइब करने की इसमें हिंदी के साथ प्रयावरा नभ्यान विशेश से समझेट विविन प्रकार के पिरों की उप्योगिता का वर्णन किया गया है इस नवाचार की उप्योंता है कि विद्यार्थी दैनिक उपस्थिती दैसकराते समय अपने उन्लवर्मान या नाम बोलनें पर पार्ट से उने सब बोलकर कॉंसेप्ट का पुना अजयन करते हैं जिसे कॉंसेप्ट को लंबे समझा के आपकने में मदद मिलती है इसके दर्गत सिच्छक चात्रों को पढ़ाये लिए पाट के और धार्मा को पुना जयन की प्रक्रिया के साथ कच्छान उपस्थिती के मादियम से आसपास के पेड़ को रोकी प्रकार की जानकाली को दोराते हैं इसके क्रियानियल में 20 नेट का समय लगता है इसके लिए किसी प्रकार के पुन परवन्धन के आउस्था नहीं पड़ती है त्थिम आदे कि उपस्थिती के निद्धेस अजिट्थिती के लिए पेड़ पोड़ों की परकार की दिमर्डिक कि जाते हैं कुर्द्धह नम्रता पुन पुन परव मूं का पालन करने की चाहरा जाता है है सभी विज्यार्थियों को विद्धिती के द्वरां गव्रसा्थण के पालन का भी निद्धि किया dare अब सिच्छक द्वारा विद्यात्यों की कर्मान उसा उपस्थिती ली जाती है और कच्छान उपस्थिती के द्वरान सभी विद्यात्यों को सिच्छक अपने अनुकर्मान के नाम सुनने पर पाड के पेड़ कोशों के लाम बोलकर उपस्तिती 10 लिए करते हैं आइए इसे उजाना से समझते हैं शिचह किसी एक ऐस्यार्थी का विपर्मा बोलते हैं अनुक्रमां 1 विपर्मां के पने इसान के घ्रा होता है और बोलता है केला अनुक्रमां दो दूत्रा ज्याति खड़ा होता है और बहुता है नीम शिच से किसी तरह एक एक करके अंतिम अनुपर्मान कर भोते हैं और विज्याक्षियों को अपने नाम के साथ पार्च से जुड़ी जानकारी को द्वराने में मदद करते हैं आये स्वाचार के त्रियानी से होने वाले नाप के बारे में जाते हैं। थीम अदक अपस्थिति से पाथ पढ़ेवे पाथ से दूएरी त्विर्पृदों के नाम के परकार का ध्वराद करते हैं और पाथ को याद करने में सच्छा मोते हैं। कि जबनों का सहिऊचार शीचते हैं और भाइक बनाना और जोला में सीखे इससे वहाता शीखने में अ मदशनी के बाध जिद करते हैं और अपने अनुभाईに को साजा करते हैं इससे प्रतिक्रिया बैट करने कि छंता में भी बिद्धी होती है। कच्छा में छातों के स्वेम सीखने का माहौल बनता है। इस नवाचार से द्यार्टियों में उतरदाइत, सिश्टाचार और मिलम्रता जैसे मुल्यों और गहन सोचके कोसल का विकास होता है। इस नवाचार विशेश अवाश्यक्ता वाले बच्चे के लिए बहुत उप्योगी है। और बाग के दने प्रिश्टी कोन होने से NCF 2005 के उप्डिश्यों की भी पूंप्ती करता है। इस नवाचार में प्यार्टिय रुपात का पुरा ध्यान रखा गया है। इस नवाचार कमिटीव आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। इस तरह की कई निर्चत नवाचार हम आप तक लाते रहेंगे। आपसे नुरूद है कि ZIIIIII के YouTube चनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप इस वीडियो पर देख रहे हैं तो ZIIIIII के Facebook पेज को जरूर दाइब करें। और नीचे भी एगे लीट पर जाकर क्लिक करें। और इनोवेटिव पार्ट्स अलायर भी आप नावलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने और लाइक करने के लिए आपका मुत बहुत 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 बहुत। झाल